Hello Guys, राधे राधे। आज एक एक्साइटिंग वीडियो के साथ आया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा ये पर्टिकुलर एरर जब भी आएगा तो आपको क्या करना पड़ेगा। This device isn't play protect certified. तो मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि ये एरर हट जाए, ठीक है। तो पहले बात तो आपको ओपन करना है फायरफॉक्स। जैसे मैं ओपन कर रहा हूँ अभी, not now, not now, not now, ठीक है। तो उसके बाद आपको खोलना है, ये आपको पेस्ट करना है इस ब्राउज़र में, ठीक है। यहाँ पे ओपन कीजिए और यहाँ पे हम पेस्ट करते हैं, एंटर, ठीक है, ये खुल गया। ऑलराइट, अभी आप, आप जो ईमेल आईडी से प्ले स्टोर में लॉगिन करना चाह रहे हो उसी ईमेल आईडी से लॉगिन कर लीजिएगा। फिलहाल मैं अपना ईमेल आईडी डाल रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पे हम आ चुके हैं इस विंडो पे। तो आपको यहाँ पे गूगल सर्विसेज फ्रेमवर्क एंड्रॉयड का आईडी डालना है, ठीक है। तो इसके लिए हम जाएंगे वापस अपने होम पेज पे और उसके बाद डिवाइस आईडीज़ और यहाँ पे गूगल फ्रेमवर्क का जो गूगल सर्विस फ्रेमवर्क का जो आईडी है उसको कॉपी करेंगे इसे और वापस जाएंगे इसको यहाँ पे फायरफॉक्स पे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे I am not a robot select कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे। Device ID registered, ID converted to, तो ये सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। तो हम इसको बंद कर देंगे फिलहाल, ओके। प्ले स्टोर ये ये ये, ठीक है, इसको भी बंद कर देंगे। आपको बता देता हूँ कि क्या करना है, ठीक है। अभी आएंगे सिस्टम ऐप्स पे, ठीक है। सिस्टम ऐप्स पे आएंगे, सेटिंग्स पे जाएंगे और यहाँ पे आपको ऐप्स पे क्लिक करना है और जहाँ पे भी आप कोई भी गूगल प्रोडक्ट्स देख रहे हैं, जैसे कि क्रोम है और एनी गूगल प्रोडक्ट, तो उसमें से उसमें क्या करना है आपको, STEPS पे ये स्टेप करना है आपको, ठीक है। यहाँ पे जाइएगा स्टोरेज, स्टोरेज पे क्लियर स्टोरेज पे क्लिक कीजिए और ये क्लियर ऑल डेटा, ओके। तो ये कर दिया हमने इस चीज़ के लिए। तो अगला होगा हमारा गूगल प्ले सर्विसेज, तो इस पे जाएंगे और सही सेम स्टेप फॉलो करेंगे, clear storage, clear all data, delete, ठीक है। फिर जाएंगे हम वापस और आगे जाएंगे Google Play Store, same storage, clear storage, okay, ये हो चुका है। और हाँ, तो इतने ही प्रोडक्ट्स थे, लेकिन अगर आपके सिस्टम पे और भी प्रोडक्ट्स हैं तो आपको उन सब के लिए करना पड़ेगा। हो गया ख़त्म, चलिए ये सब ख़त्म हो गया। अभी ये इसको मैं बंद कर देता हूँ, ठीक है। और अभी आप जब भी प्ले स्टोर खोलेंगे तो आपको वो एरर नहीं आएगा और आप अपने अकाउंट में लॉगिन कर पाएंगे, ठीक है। तो यही स्टेप फॉलो कीजिएगा दोस्तों, और I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये एरर आ रहा है तो यही स्टेप फॉलो कीजिए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर ज़रूर कर दीजिए और कमेंट्स में भी लिख के बताइएगा कि अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए।
अगर मेरे से होता है, बनता है तो मैं ज़रूर बना के अपलोड ज़रूर करूँगा। ठीक है, आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, tata, bye bye.